आपने कुछ साइट पे एनिमेशंस देखे होंगे, उस तरह के एनिमेशन अगर आप डिज़ाइन करना चाहते हैं तो देखिए ये वीडियो। तो सबसे पहले आप गिटहब पे हमारे एड्रेस पे जाइए ताकि आप वो टेम्पलेट डाउनलोड कर सकें जो हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ H T M L C S S template design एक टेम्पलेट ऑलरेडी होगा, तो इसका कोड आप डायरेक्टली गिटहब से क्लोन कर सकते हो या फिर आपको क्लोन नहीं करना तो डाउनलोड जिप कर सकते हो। ये जिप के अंदर कुछ फाइल्स होंगी तो उसको आप डायरेक्टली विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड में मैंने ये फोल्डर ओपन कर लिया। इसके अंदर एक एच टी एम एल है, एक जे एस फाइल है, एक सी एस एस फाइल है। ये थीम हमने पहले डिज़ाइन की थी एक सीरीज़ में, अगर आपको याद है तो एक लैंडिंग पेज हमने डिज़ाइन किया था, उसी को हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो इसको थीम को एक बार अगर आपको देखना है तो H T T P server use कर सकते हैं। एच टी टी पी सर्वर जो हमने एन पी एम से इंस्टॉल किया, तो ये थीम थी जो हमने एक बार पहले एक सीरीज़ में डिज़ाइन की है। तो आप देख सकते हो एक लैंडिंग पेज है, कुछ प्राइस ऑप्शंस हैं, फीडबैक्स हैं, तो पूरा एक जो नॉर्मल लैंडिंग पेज होता है किसी भी एक कंपनी का, प्रोडक्ट कंपनी का, वैसा हमने डिज़ाइन किया है। अगर आपको ये प्लेलिस्ट देखनी है जिसमें हमने पूरा डिज़ाइन किया था तो हमारे चैनल पे जाइए, यहाँ पे वेब डिज़ाइन इस तरह से एक प्लेलिस्ट बनी होगी जिसमें landing page H T M L C S S है। तो यहाँ पे थर्टीन वीडियोज़ होंगे, उन थर्टीन वीडियोज़ में ये हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो अभी इस एनिमेशन के लिए हम यूज़ करेंगे animate.css। ये एक रेडीमेड library है, इसकी साइट पे जाके इसके इफ़ेक्ट्स देखिए, अलग अलग इफ़ेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको पता लगेगा कि कौन सा इफ़ेक्ट कैसे काम करता है। तो एनिमेट सी एस एस में ऑलरेडी ज़्यादातर पॉपुलर एनिमेशंस हैं जो किसी भी साइट में यूज़ होते हैं। तो ये यहाँ पे कैटेगराइज किए हुए हैं, कुछ ज़्यादा फैंसी हैं, कुछ सिंपल इफ़ेक्ट्स हैं, रोटेट है, स्पेशल इफ़ेक्ट्स हैं। तो यहाँ पे हम इनमें से कुछ इफ़ेक्ट्स को यूज़ करेंगे और देखेंगे कि एनिमेट सी एस एस को कैसे कैसे हम यूज़ कर सकते हैं। तो एन पी एम इंस्टॉल से इंस्टॉल कर सकते हो आप, या फिर आप डायरेक्टली सी डी एन का जो लिंक है, जो इनका होस्टेड लिंक है, वो यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे इस एग्जाम्पल में मैं सी डी एन वाला यूज़ करूँगा क्योंकि हमारा एच टी एम एल ऑलरेडी है और यहाँ पे हम लिंक में ऐड कर देंगे इस यू आर एल को। तो अब एनिमेट सी एस एस आपके पास आ गई होगी। तो सबसे पहले इस पार्ट को एनिमेट करते हैं, ये जो साइड में दिख रहा है। तो दो क्लास लगानी होती है, एक एनिमेट अंडरस्कोर अंडरस्कोर एनिमेटेड और एक इफेक्ट की क्लास। तो जो भी इफेक्ट होगा उसका नाम होगा और एक क्लास एक्स्ट्रा लगेगी जिसका नाम है एनिमेटेड। तो ध्यान रखना कि डबल अंडरस्कोर है। तो ये वाला पार्ट है, यहाँ पे हेडर सॉफ्टवेयर ऐप लिखा हुआ है। तो अब देखिए कुछ बाउंस इफेक्ट आ रहा है, रीलोड करते हैं तो कुछ बाउंस इफेक्ट आ रहा है। तो अभी आप कुछ और इफेक्ट लगा के देखो, जैसे ये बाउंस इन डाउन है, तो यहाँ पे ये साइड में कॉपी का भी ऑप्शन है, उसको पेस्ट कर सकते हो।
अभी शायद हमने पुराने वाला ही वापस से पेस्ट कर दिया है। यहाँ पे कॉपीड आ जाएगा, ये कॉपीड हुआ और यहाँ पेस्ट कर दो। तो अब रीलोड करके देखो तो बाउंसिंग डाउन इफेक्ट आपके पास आ रहा है। यहाँ पे भी मैं जैसे ये इस इफेक्ट को डालना चाहूँगा जो नीचे तीन कार्ड्स दिए हुए हैं, तो बाउंसिंग अप अच्छा रहेगा, तो बाउंसिंग अप इफेक्ट को डालता हूँ। तो ये यहाँ पे मार्केटिंग कार्ड्स वाला सेक्शन है। इस थीम से अगर आप फैमिलियर नहीं है तो आप जाके एक बार देख सकते हैं इस प्लेलिस्ट को भी। तो यहाँ पे भी मैं एनिमेट अंडरस्कोर एनिमेटेड, तो अभी ये वर्क नहीं किया, डबल अंडरस्कोर आएगा, ध्यान रखिए हर जगह डबल अंडरस्कोर है। तो अब रीलोड किया तो आपने देखा कैसे वो बाउंस अप इफेक्ट इस पे भी आ रहा है। नाउ इसमें अभी एक प्रॉब्लम आएगी ऐसे इफेक्ट में, आप रीलोड कीजिए तो ये तो आ गया, उसके बाद ये देखिए अब इसमें एनिमेशन नहीं हुआ। रीज़न ये है कि जब तक आप रीलोड करते हो शुरू में ही सारे एनिमेशन हो जाते हैं, तो नीचे वाला जो पेज का पार्ट है तब तक उसका एनिमेशन आप देख नहीं पाए। तो आइडियली आप चाहेंगे कि जब पेज में वो चीज़ आपको दिखे तभी एनिमेशन चालू हो। तो ऐसा करने के लिए इन क्लासेस को जनरली यहाँ से आप हटा देंगे और फिर बाद में पुट कर देंगे कोड से। तो कोड से करना है तो बेसिकली आपको JavaScript यूज़ करनी ही पड़ेगी। तो अब वो वाला पार्ट हम थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले एक ट्रिक यूज़ करते हैं। ये हमने डोम की हमारी सीरीज़ में काफ़ी बार यूज़ किया है कि हम चीज़ों को स्क्रॉल से कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब स्क्रॉल के हिसाब से हम देख सकते हैं कि इतना स्क्रॉल हो गया है तो कुछ चले। तो मैं इसको आईडी कार्ड दे देता हूँ और अब आईडी कार्ड में आप देखिए क्या है, document dot get element by ID cards में क्या है। तो यहाँ पे आप देखोगे डिव है जिसमें आईडी कार्ड्स है और वो सारी क्लासेस आ रही हैं, तो हम उसको प्रॉपरली एक्सेस कर पा रहे हैं। तो डोम प्रोग्रामिंग में सबसे पहले एलिमेंट एक्सेस, फिर कांस्टेंट एलिमेंट लिया, फिर एलिमेंट में कुछ प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं, तो उसमें जैसे ऑफसेट हाइट है, ये तो इसकी हाइट को बताएगा, लेकिन वो नहीं चाहिए हमको, चाहिए कि टॉप से उसकी कितनी हाइट वो स्क्रॉल कर चुका है, तो वो आता है ऑफसेट टॉप से। तो स्क्रॉल वाई करके देखते हैं, स्क्रॉल वाई बताता है कि स्क्रॉल की क्या हाइट है। तो एलिमेंट ऑफसेट तो ये बताता है कि एलिमेंट कितना दूर है, और स्क्रॉल वाई बताता है कि आप कितने स्क्रॉल पे आ गए। तो हम चाहेंगे कि ये 700 वैल्यू जैसे आ रही है तो इसके आसपास ही एनिमेशन स्टार्ट हो, क्योंकि अभी आपने देखा 700 वैल्यू आ रही है। तो स्क्रॉल लिसनर मैं गूगल पे टाइप करता हूँ, क्योंकि हम चाहेंगे कि एक इवेंट ऐड कर दें जिससे स्क्रॉल पे हम कुछ कर सकें, और जब स्क्रॉल बार बार हम चेक करेंगे और देखेंगे 700 से ऊपर आ गया तो एनिमेशन हम चालू कर दें, वो क्लासेस ऐड कर दें। तो यहाँ पे पूरा ये आर्टिकल आप देख सकते हो मोजिला की साइट पे। यहाँ पे इवेंट स्क्रॉलिंग के बारे में कुछ बताया है। इसमें एक खास बात यह है कि स्क्रॉल तो जब भी आप माउस चलाओगे नीचे हर बार चलेगा, तो बहुत बार वो चलता है। इतना चलने से वेब पेज की आपकी परफॉर्मेंस ख़राब हो सकती है, तो इसको हम थ्रॉटल करते हैं। थ्रॉटल मतलब उसको इवेंट्स को रोक के कुछ ही इवेंट्स निकालते हैं। तो यहाँ पे वो कोड लिखा हुआ है जिसमें थ्रॉटलिंग भी है, इसको आप पूरा कॉपी कर सकते हो। तो यहाँ पे आप पेस्ट कर दोगे तो इस कोड में ये बस लिखा हुआ है कि लास्ट पोजीशन क्या है, इवेंट लिसनर बनाया गया स्क्रॉल पे और स्क्रॉल वाई की पोजीशन को बार बार हम सेव कर रहे हैं। तो स्क्रॉल वाई को हम बाद में कंपेयर कर लेंगे कि वो कितना हो चुका है। और टिकिंग इसलिए रखी गई है कि हम एनिमेशन फ्रेम रिक्वेस्ट कर सकें। एनिमेशन फ्रेम मतलब जब जब ब्राउज़र में कुछ चेंज हो रहा है एनिमेशन, तो इससे परफॉर्मेंस आपकी इतनी ख़राब नहीं होगी कि हर स्क्रॉल पे आपका कोड नहीं चलेगा। तो मैं इस फंक्शन को डू एनिमेशन कर देता हूँ, या डू समथिंग लिखा हुआ है। तो इस डू एनिमेशन के अंदर हम कुछ कोड लिखेंगे। तो जब भी स्क्रॉल करोगे ये डू एनिमेशन चलेगा। तो देख रहे हो ये थोड़ा अभी भी डेंजरस है, इवन दो परफॉर्मेंस वाइज वो हर एनिमेशन फ्रेम में चलेगा, बट अभी भी ये कई बार चलेगा। तो वही चीज़ लिखते हैं, कार्ड्स वाला जो आईडी दिया था उसका एलिमेंट बना लेते हैं, और उसमें हमको क्या करना है, एलिमेंट में आप देखो क्या क्या चीज़ें हैं। क्लास ऑलरेडी है ही, तीन क्लासेस आपको दिख रही हैं। ये क्लासेस शुरू में आपको नहीं चाहिए, आप हटा दोगे और तभी ऐड करोगे जब आपको एनिमेशन चाहिए। तो एलिमेंट में क्लास लिस्ट नाम का एट्रीब्यूट होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसी से हम क्लास ऐड कर सकते हैं। तो अब जैसे डोम एलिमेंट में क्लास लिस्ट है, इसमें डॉट कुछ मेथड्स होते हैं, लिस्ट में कुछ मेथड्स होते हैं। तो पहले देख लेते हैं क्लास लिस्ट में आया क्या है। रीलोड करते हैं तो ये टोकन लिस्ट है, इसमें जैसे कार्ड्स है और वैल्यू में भी कार्ड्स है, तो ये एरे भी है और एक तरह से ऑब्जेक्ट भी है, तो ये स्पेशल तरह की चीज़ है लिस्ट। अब इसमें कुछ मेथड्स हैं, जैसे ये दिख रहे हैं ऐड, कंटेन, रिमूव, ये सब। तो ऐड यूज़ करते हैं और वो क्लासेस ऐड कर देते हैं। एनिमेट की जो क्लासेस थी, एक एनिमेट अंडरस्कोर एनिमेटेड और एक जो इफेक्ट का नाम है, तो एनिमेट अंडरस्कोर अंडरस्कोर बाउंस जैसे है। तो अब ये दोनों इफेक्ट स्क्रॉल पे बाउंस इन अप यूज़ कर लेते हैं, तो ऐड हो जाएंगे। और इनको अलग अलग ऐसे कॉमा से आपको देना होगा, एक साथ नहीं दे सकते दो स्ट्रिंग्स। और कंसोल हटा लेते हैं। तो अब आप देखो, तो रीलोड करते हैं, तो अब इफेक्ट तो आ रहा है, लेकिन इफेक्ट वहीं पे ही आ रहा है। अभी ऊपर से हम आएंगे तब देखते हैं कि इफेक्ट आ रहा है क्या, तो अभी नहीं आया। इसका रीज़न कि ये क्लास पहले ही स्क्रॉल पे ऐड हो गई होगी, आपने कहीं ये थोड़ा ना लिखा है कि कौन से स्क्रॉल पे ऐड होगी। तो अब आप विंडो में वो कंडीशन दोगे कि if window scroll Y is greater than 700, क्योंकि हमने देखा था कि उतनी स्क्रॉल में 705 कुछ ऐसी वैल्यू आ रही थी। तो रीलोड करते हैं, आप देखो नीचे गए और अब अचानक से आया। पर एक प्रॉब्लम है कि ये दिखता है पहले भी, वापस से चेक करो, जैसे नीचे गए और ये दिखा, फिर ये गायब होके आया, तो ये थोड़ा अजीब लग रहा है क्योंकि दिखना नहीं चाहिए। तो शुरू में हिडन होना चाहिए जब तक एनिमेशन से आए नहीं। तो मैं एक हाइड की क्लास बना लेता हूँ, हाइड एलिमेंट, और उसमें हम विजिबिलिटी को हिडन रखेंगे। तो जब तक ये क्लास लगी रहेगी आपका एलिमेंट दिखेगा नहीं। मैंने डिस्प्ले नन यूज़ नहीं किया क्योंकि उससे लेआउट थोड़ा चेंज हो जाता है, तो हाइड ई एल मैंने जोड़ दी है उस पर, पूरी क्लास पे। और रिमूव कर देते हैं हम इसको, तो हाइड रिमूव हो जाएगा और ये दोनों लग जाएंगे, तो एकदम से वो इफेक्ट आएगा। तो अब रीलोड करके देखते हैं, नीचे जाते हैं और ये अब आप देख रहे हो इफेक्ट आया।
अब एकदम से वो आते हैं तो हाइड हट जाता है और वो ऊपर आ जाते हैं। तो दोनों का कंबाइन ऐसा इफेक्ट आपके पास में आया है। अब मैं कुछ और चीज़ें देखता हूँ, जैसे इसमें डिले क्लासेस भी हैं, तो आप कुछ डिले दे सकते हो कुछ सेकंड का। इसमें स्लो फास्ट इस तरह से भी क्लासेस हैं, तो हम स्लो क्लास को देखते हैं, तो एनिमेटेड अंडरस्कोर स्लोअर ऐसी क्लास भी ऐड कर देते हैं। तो अब आप देखिए, आई थिंक ये रिफ्रेश नहीं हुआ है। ओके, एनिमेटेड लिख दिया था मैंने, यहाँ एनिमेट होगा। रीलोड कीजिए, अब देखिए कितना स्लो आ रहा है। तो स्लोअर सबसे स्लो इफेक्ट है, तो ये काफ़ी स्लो इफेक्ट आ रहा है। अगर इतना नहीं चाहिए तो केवल स्लो आप यूज़ कर सकते हो। तो अभी भी थोड़ा स्क्रॉल कीजिए और ये इस तरह से आ रहा है। तो स्लोली एनिमेशन हो रहा है और JavaScript भी इनेबल हो गई है, स्क्रॉल करने पे ही वो आता है। इतना अच्छा नहीं लगे तो आप फास्ट भी कर सकते हो, तो हम तो केवल ट्राई आउट कर रहे हैं चीज़ों को। अब यही इफेक्ट मैं कहीं और कॉपी करूँगा, तो जैसे प्राइसिंग के कुछ ऑप्शंस हैं, तो हम चाहेंगे कि इन ये भी इसी तरह से आएँ। जब हम प्राइसिंग वाली जगह पे आ जाएँ तो वहाँ पे भी, तो यहाँ इसका कोड देखते हैं एचटीएमएल में, ये प्राइस कार्ड करके तीन है, पर मैं इसमें इंडिविजुअली एनिमेट करूँगा क्योंकि मैं चाहता हूँ तीनों को अलग से एनिमेट करना। तो मैं ऊपर पूरे इस क्लास पे नहीं लगा दूंगा जैसे हमने पहले किया था, वो थोड़ा आसान था। हम इसके एक एक चाइल्ड पे लगाएंगे। तो आईडी मैंने दे दी है प्राइस कार्ड्स, और यहाँ पे भी इसका स्क्रॉल चेक करते हैं, स्क्रॉल वाई कितना है इसका, तो कुछ 1499 पर यहाँ पे स्टार्ट करेंगे तो 1194 ऐसा कुछ आया है, तो 1200 के आसपास मान लीजिए। तो यहाँ 1200 हम देते हैं वैल्यू, तो उसके आसपास हम चाहेंगे कि एनिमेशन स्टार्ट हो। तो इसका भी एलिमेंट बनाते हैं, इसको एलिमेंट अब बार बार हो जाएगा तो नाम बदल देते हैं, इसको हम एलिमेंट कार्ड्स बोल देते हैं और इसको एलिमेंट प्राइस बोल देते हैं। अब इसमें एक लूप लगाना पड़ेगा क्योंकि हर चाइल्ड पे करना है, तो एलिमेंट प्राइस डॉट चिल्ड्रन, तो चिल्ड्रन भी एक डोम प्रॉपर्टी है जिससे सारे चाइल्ड नोड आ जाएंगे। उसमें मैं ई पे आइट्रेट कर रहा हूँ, तो for let e equal to element dot children. Now अब मैं कंसोल में एक बार चेक तो कर लूँ कि चिल्ड्रन आए हैं या नहीं। तो अभी आप देखिए रिटर्न लिख दिया मैंने उसके एंड में, तो अभी ये मार्केटिंग कार्ड मार्केटिंग कार्ड आ रहा है। वैसे मार्केटिंग कार्ड नहीं आना चाहिए क्योंकि हमको तो actually price card, marketing card तो ऊपर वाला था। तो आई थिंक कुछ इशू है। इशू ये है कि हमने ऊपर गेट एलिमेंट बाय आईडी में कार्ड्स ही रखा है, यहाँ पे प्राइस कार्ड्स हो जाएगा। तो अब रीलोड कीजिए, तो अब आ रहे हैं प्राइस कार्ड जो इसके चाइल्ड है, पर बार बार आ रहे हैं। मैं चाहता हूँ केवल एक बार ही आए, और बार बार इसलिए आ रहे हैं क्योंकि स्क्रॉल तो चलता रहता है और कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई होगी। तो मैं कुछ फ्लैग्स बनाता हूँ, जैसे कार्ड एनिमेटेड फॉल्स, और इनको फंक्शन के अंदर ही रख देते हैं। तो ये फ्लैग एक बार ही ट्रू फॉल्स होंगे, स्विच की तरह काम करेंगे। ऐसे ही प्राइस एनिमेटेड फॉल्स, तो शुरू में एनिमेशन हुआ नहीं तब तक ये फॉल्स, तो आपको इस इफ़ के अंदर आना है, तो एनिमेटेड वाले फ्लैग को देखना होगा और लास्ट में इसको ट्रू कर देंगे। तो एक्चुअली नॉट ऑफ होगा क्योंकि शुरू में फॉल्स है। ऐसे ही यहाँ पे भी नॉट ऑफ प्राइस एनिमेटेड। तो एक बार अगर आप अंदर चले गए तो उसके बाद में फ्लैग आप चेंज कर दोगे और इसको ट्रू कर दोगे। तो एक बार ही आप अंदर जा पाओगे, एनिमेशन एक बार ही ऐड होगा, तो कोड आपका थोड़ा बेटर परफॉर्म करेगा। पर अभी भी ये बार बार आ रहा है तो कुछ इशू है। मे बी हम इसको टॉप पे पुट कर देते हैं इनिशलाइज, क्योंकि ये बार बार हो रहा होगा। तो अभी तो एक बार आया है बट अभी भी ये स्क्रॉल पे चल ही रहा है, तो कुछ इशू है। अभी भी हमारा कोड परफॉर्म नहीं कर रहा है, वैसे एक बार ही चलना चाहिए। तो ये रिटर्न मैंने लिख दिया, शायद इसकी वजह से एक दिक्कत है, ये हटा देते हैं क्योंकि वो नीचे तक ट्रू तक जा ही नहीं पा रहा होगा। तो अब रीलोड करते हैं, तो अब ये तीन ही आए, जो कि तीन चाइल्ड थे ना वही आए, जो मैं चाह रहा था कि बस वो तीन चाइल्ड ही आने चाहिए। तो फिर से एक बार रीलोड करके मैं देखता हूँ कि ये बात सही है। तो अब नीचे जाते हैं, ये एनिमेशन आता है और प्राइसिंग में भी वैसा सा एनिमेशन आ रहा है, क्योंकि हमने अभी तो कोई स्पेशल एनिमेशन नहीं दिया, तो तीनों पे सेम एनिमेशन हमने तीनों चाइल्ड पे वो एनिमेशन दिया है। तो अभी वैसे तीनों चाइल्ड पे मैं थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट करना चाहूँगा, क्योंकि अदरवाइज़ फ़ायदा ही क्या हुआ, पूरा डिव ही हम ले आते। तो प्राइस ऑप्शन में भी वही दिक्कत है कि हाइड भी करना है हमको, तो एक तो हाइड एलिमेंट लगा देते हैं शुरू में, क्योंकि वो दिखाई देता है स्क्रॉल से पहले, तो हाइड एलिमेंट लगा दिया। और दूसरा कि तीनों में थोड़ा अलग इफेक्ट देना, तो डिले की एक क्लास थी जो हमने देखी थी, आपको याद हो तो, यहाँ एनिमे, एनिमेट डिले और फिर सेकंड्स लिखे रहते हैं, तो एनिमेट अंडरस्कोर अंडरस्कोर डिले और एक्स सेकंड, जितने भी सेकंड आपको देने, तो इसको मैं स्ट्रिंग लिटरल ले लेता हूँ ताकि वेरिएबल दे पाएँ, और यहाँ पे डिले कितने सेकंड का है और बाद में एस, इस तरह से देंगे। तो जैसे एक वेरिएबल बना लेते हैं डिले का और उसको शुरू में ज़ीरो रखेंगे तो पहले में कोई डिले नहीं होगा, फिर दूसरे में एक, फिर दो सेकंड, तो डिले प्लस प्लस करते जाएंगे, तो लूप में ऐसा ही करते हैं। तो अब ये delay zero second, one second, two second इस तरह से होगा। ज़ीरो सेकेंड शायद होता नहीं है तो उस क्लास का कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा। तो अब आप नीचे गए और प्राइसिंग पे गए तो एक, दो, तीन इस तरह से तीनों आई, तो एक अच्छा इफेक्ट आपको दिखाई दे रहा है तो तीनों में, क्योंकि अलग अलग डिले है। इसमें थोड़ा अलग बाउंस थोड़ा अजीब लग रहा है मुझे, तो फेड इन अप करके है जो थोड़ा स्मूथ है वो लगा देते हैं, तो बाउंस अप को हटा के यहाँ पे फेड इन अप की क्लास लगा देते हैं। रीलोड कीजिए और थोड़ा सा स्क्रॉल करके आइए तो देख रहे हैं तीनों एक के बाद एक आए। आपने देखा होगा कि ऊपर कुछ एनिमेशन होता हुआ भी गया था, वो होगा क्योंकि दूसरे की वजह से ये गया, और यहाँ प्राइस में एक के बाद एक सारे आ रहे हैं। तो काफ़ी कूल एनिमेशन लग रहा है यहाँ पे। अब नीचे जो टेस्टिमोनियल वाला सेक्शन बचा हुआ है उसको भी थोड़ा एनिमेट कर देते हैं, वो तो काफ़ी सिंपल होगा, वैसा हम बार बार पहले भी कर चुके हैं। तो ये पूरा सेक्शन तो हम एक ही मान लेते हैं। इसका कोड देखते हैं एच टी एम एल में, तो ये टेस्टिमोनियल्स नाम से सेक्शन है, इसकी आईडी भी है। बस इसका स्क्रॉल देख लेते हैं कहाँ पे ये एंड होता है। तो मैं window dot scroll Y check कर रहा हूँ, तो ये 1705 के आसपास आ रहा है। थोड़ा सा और नीचे कर लेते हैं तो 1750 पे इसको हम एनिमेशन करना दिखाएंगे। तो ये यहाँ पे वैल्यू चेंज कर दी 1750। एक और फ्लैग यूज़ कर लिया टेस्ट एनिमेटेड टेस्टिमोनियल्स के लिए, और इसको फॉल्स रख दिया। यहाँ पे भी टेस्ट एनिमेटेड और यहाँ test animated true. Classes element बदल लेते हैं तो एलिमेंट टेस्ट लिख लेते हैं, और इसका आईडी था टेस्टिमोनियल्स। तो आप एक बार स्पेलिंग देख लीजिएगा, वही एग्जैक्ट स्पेलिंग है। अब यहाँ पे ये और क्लास लिस्ट वही हम ऐड कर देंगे, स्लो हटा देते हैं। ये साइड से आए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो साइड की कोई क्लास देखता हूँ तो फेड इन फ्रॉम लेफ्ट या राइट, राइट भी कर सकते हैं साइड से आए तो ये फेड इन राइट से कर लेते हैं। और यहाँ पे शुरू में हाइड एलिमेंट, वो इफेक्ट, अब रीलोड किया, नीचे गए, ये सब तीनों साथ में, प्राइस एक के बाद एक आया, फिर नीचे गए। अभी इसका लेआउट गड़बड़ हो गया, मतलब कुछ गड़बड़ की है। अच्छा, आईडी में ही हमने जोड़ दिया, क्लास में जोड़ना था तो क्लास में लिखेंगे हम हाइड एलिमेंट। अब रीलोड कीजिए, अब वापस से आते हैं, सारे एनिमेशन चल रहे हैं, प्राइसिंग भी प्रॉपर चल रहा है, और ये साइड से आया तो एक अच्छा इफेक्ट लग रहा है। तो आप अपना सोच सकते हैं कि कौन सा एनिमेशन कहाँ पे फिट बैठेगा, किस मोमेंट पे वो चलना चाहिए, उस तरह से JavaScript में आप कोड कर सकते हो। तो ऐसा कूल इफेक्ट आ जाएगा। बहुत ज़्यादा एनिमेशन करना भी अच्छा नहीं है क्योंकि फिर लगेगा सब कुछ ही उड़ रहा है आपकी साइट में, बट हाँ कुछ चीज़ें जो आप बहुत हाईलाइट करवाना चाहते हो और यूज़र को एक अच्छा फर्स्ट एक्सपीरियंस देना चाहते हो अपने साइट पे, तो आप यूज़ कर सकते हो। अब इसमें एक चीज़ है, जैसे कि मैं हर चीज़ की स्क्रॉल वाई और इस तरह से यूज़ कर रहा हूँ, उससे एक बेटर मेथड है कि आप एलिमेंट का Viewport देख सकते हो कि Viewport में उसकी क्या पोजीशन है। तो सर्च कीजिए गूगल पे, तो एक ये आर्टिकल आता है जिसमें हम देख सकते हैं कि उसका बाउंडिंग रेक्टेंगल हम देख सकते हैं। तो यहाँ से कोड मिलेगा आपको is in Viewport. तो ये कोड बहुत सिंपल है, ये एक डोम प्रॉपर्टी पे काम करता है जिसमें कि आपको पता लगता है कि एलिमेंट का बाउंडिंग रेक्टेंगल कितना बड़ा है। बाउंडिंग रेक्टेंगल मतलब उसका जो हर कॉर्नर है, क्योंकि हर एलिमेंट एक रेक्टेंगल होता है, तो उसका हर कॉर्नर कहाँ पे, उस हिसाब से वो देख लेता है कि पूरा व्यू में आ चुका है या नहीं। तो आप बेसिकली ये स्क्रॉल वाई की कंडीशन के लिए लिख सक की जगह is in Viewport और एलिमेंट का नाम पुट कर सकते हो।
और ऐसे ही सारे एलिमेंट को मैं बदल के देखता हूँ। तो यहाँ प्राइस वाला दे दिया, यहाँ टेस्टिमोनियल वाला दे देंगे। तो यहाँ कंडीशन देने की ज़रूरत नहीं है कि कितनी हाइट, वो खुद चेक कर लेगा कि Viewport यानी ब्राउज़र के अंदर वो दिखाई दे रहा है या नहीं। तो शुरू वाला तो दिखाई दे ही रहा है, उस पर तो वैसे भी हमने कुछ लगाया नहीं। उसके नीचे इंस्पेक्ट करके देखते हैं ताकि रीलोड हो जाए लेटेस्ट वाला। अब देखिए अभी तक नहीं आया, थोड़ा सा डिले इसमें मेरे को लग रहा है। हाँ ये बाद में आया। तो पूरा Viewport में आने के बाद वो दिखाता है। ऐसे ही प्राइसिंग में भी थोड़ा ज़्यादा ऊपर जाने पे वो एनिमेशन चालू हुआ, तो पूरा Viewport में आने का इंतज़ार वो करता है। तो ये कुछ जगह पे सही हो सकता है, लेकिन स्क्रॉल वाला बेटर था क्योंकि उसमें एकदम एग्जैक्ट उसी पॉइंट पे एनिमेशन स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ये काफ़ी आसान है क्योंकि इसमें आप देख रहे हो गेट बाउंडिंग रेक्ट, ये एक डोम का फंक्शन है जिसमें एलिमेंट का वो रेक्टेंगल ढूंढ लेता है और उसमें आप कुछ कंडीशन नीचे है वो चेक कर रहे हो कि उसकी हाइट वगैरह सही है। मैं कहूँगा कि इस मेथड को आप थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हो जो इन्होंने बनाया है और अपने हिसाब से ढाल सकते हो। इसका फ़ायदा ये है कि बस एलिमेंट का नाम देना होगा, हर बार स्क्रॉल वाई नहीं ढूंढना पड़ेगा। और कल को अगर आपने मल्टीपल ब्राउज़र के हिसाब से रिस्पॉन्सिव साइट बनाई है तो आप कितनी जगह स्क्रॉल वाई दोगे, तो ऐसा मेथड जो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर ले उसकी हाइट वगैरह ज़्यादा बेटर रहता है एनिमेशंस के लिए। तो ये हमारी फाइनल साइट है। तो ठीक तो दिख रहा है बड़ी स्क्रीन पे, बट आप चूज़ कर सकते हो कि आपको इस Viewport वाला लेना है या स्क्रॉल वाई वाला भी अच्छा था। तो ये पूरा कोड हमने कमिट कर दिया है और आपको यहाँ रिपोजिटरी में मिल जाएगा web animation with animate C S S में। तो ये वाला कोड आप देख सकते हो और इसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड के लिए क्लोन या डायरेक्टली जिप डाउनलोड कर सकते हो। अगर कोई और इंटरेस्टिंग टॉपिक है आपके दिमाग में तो कमेंट में बताइए और हम उसको भी इस तरह से प्रैक्टिकली ट्राई आउट करके देख सकते हैं।